नमस्कार दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि भारतीय संविधान है, इसके जो एमसीक्यूज हैं जो कि बार बार एग्जाम में पूछे गए हैं police, दरोगा, लेखपाल, railway, ssc के लिए जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं वो हमने यहाँ पर लेके आपके लिए प्रोवाइड कराया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला नंबर क्वेश्चन है, संविधान सभा का अंतिम सत्र कब आयोजित किया गया था? ये सभी क्वेश्चन upsi में पूछे गए हैं और भी एग्जाम में आपके आ सकते हैं और बार-बार पूछे भी गए हैं, ssc में, railway में, साथ साथ जो है police में भी पूछे गए हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है, संविधान सभा का अंतिम जो सत्र है ये कब आयोजित किया गया था? जिन लोगों को याद है कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। देखिए इसमें जो डेट दिए हैं ना काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है, तो इनसे और भी क्वेश्चन बनते हैं, तो ये नहीं है कि एक क्वेश्चन से आपका एक ही तैयार होगा, बहुत सारे क्वेश्चन आपके तैयार हो सकते हैं। तो देखिए ये जो डेट है, ये अंतिम सत्र जो आयोजित किया गया था वो 24 जनवरी 1950 था। ठीक है, अब यहाँ पर दो डेट और दिया है, याद रखेंगे। तो इस डेट को जो 24 जनवरी 1950 से इस दिन के और क्या हुआ था, तो यहाँ पर जो है हमारे जो पहले प्रथम जो है राष्ट्रपति जो चुना गया था डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी को, ये इसी दिन चुना गया था। ठीक है, तो ये आप समझ गए। साथ ही साथ अब यहाँ पर जो दो, दो डेट दिए हुए हैं, 26 जनवरी 1950, ये जानते हैं कि इस दिन जो है हमारा जो है कहते हैं कि इसी को तो बना गणतंत्र दिवस मनाया जाता है, तो ये जो है इसी दिन जो है संविधान हमारा पूर्णतः जो है लागू हो गया था। साथ ही साथ ये डेट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बार बार आता है। इस दिन हमारा जो है कहेंगे कि संविधान जो है बन करके तैयार हो गया था। ठीक है, तो ये काफी तीन क्वेश्चन आपके यहाँ पर तैयार हो गए, तो ये सब आप याद रखिएगा। क्वेश्चन क्या था, संविधान सभा का अंतिम सत्र कब आयोजित किया गया था? 24 जनवरी 1950, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जिन लोगों को याद है कमेंट बॉक्स में बताते रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 9 दिसंबर 1946 को नई दिल्ली में संविधान सभा की पहली बैठक संविधान गृह में हुई, जिसे अब कहा जाता है, मतलब अब इसको क्या कहते हैं। इसमें एक चीज बता रहा है कि 9 दिसंबर 1946 को जो है यहां पर बैठक हुई थी पहली संविधान सभा की नई दिल्ली में, और संविधान सभा गृह में हुई थी। अब इसको क्या कहते हैं ये आपको बताना है, तो जिन लोगों को याद है बता सकते हैं क्या कहते हैं अब इसको। तो अब कहते हैं भैया इसको संसद भवन का केंद्रीय कक्ष। अब इसमें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, जैसे कि यहां पर 9 दिसंबर 1946 इस दिन क्या हुआ था भैया, तो इस दिन जो है पहली बैठक की अध्यक्षता जो है डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी, यह जो है अस्थाई, याद रखिएगा अस्थाई अगर पूछता है तो अध्यक्ष ये बने थे कौन, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जी अस्थाई। ठीक है, इसी के दो दिन बाद 11 दिसंबर उन्नीस सौ जो छियालीस को अब हमारे प्रथम जो है राष्ट्रपति राजेंद्र प्रसाद जी, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, अब इनको अध्यक्ष बनाया गया और इनको स्थायी बनाया गया। ठीक है, स्थायी, तो याद रखिएगा अस्थायी पूछेगा सच्चिदानंद सिन्हा जी इसी डेट को, और 11 मैंने दो दिन बाद जो है यहाँ पर राजेंद्र प्रसाद जी को जो है यहाँ पर स्थायी सदस्य बनाया गया। ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि जो है संविधान सभा जो गृह है इसको अब क्या कहते हैं, इसको संसद भवन का केंद्रीय कक्ष कहते हैं, ठीक है। तो काफी क्वेश्चन आपके यहाँ पर क्लियर हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा संविधान सभा के बारे में सही है? इन जो दो दिया है ए और बी, इनमें से कौन सा जो है सही है? ए में देखेंगे तो संविधान का मसौदा तैयार करना ही संविधान सभा का एकमात्र कार्य है। बी में बोला जा रहा है एक बार जब संविधान अस्तित्व में आता है संविधान सभा भंग कर दी जाती है। तो आपको बताना है कौन सा इसमें राइट है, केवल ए, केवल बी, ए बी दोनों, या फिर डी बताया गया कि ए बी दोनों नहीं। इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स भैया, तो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि दोनों यहाँ पर राइट है। देखिए संविधान जो सभा थी इसका मतलब क्या था, इसका काम करना क्या था, इसका मेन जो काम है मसौदा तैयार करना ही तो है। संविधान सभा का कार्य जो है संविधान को तैयार करना, उसका मसौदा रूपरेखा जो भी कहें इसको तैयार करना ही तो है। तो यहाँ पर ये भी सही है। अब यहाँ पर देखिए जब एक बार संविधान अस्तित्व में आ गया, बन गया, तो अब संविधान सभा क्या करेगी, तो ये भंग कर दिया जाता है। तो ये जो है दोनों आपका राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान को 1946 के कैबिनेट मिशन योजना के तहत गठित एक संविधान सभा द्वारा तैयार किया गया था। इस संविधान सभा में संविधान तैयार करने की जो समितियां थी वो कितनी थी वो आपको बताना है। मतलब ऐसा नहीं है कि एक ही समिति से बन गया था संविधान, बहुत ही प्रोसीजर से गुजरा है संविधान हमारा, उसके बाद हमारा इतना विस्तृत और बड़ा संविधान है और काफी अच्छा भी है। तो यहाँ पर दोस्तों बताएंगे आप कि कितनी समितियां थी, तो याद रखेंगे तेरह समितियां थी, ठीक है। लास्ट जो है देखिए तेरह समितियां थी जिसमें आपकी प्रक्रिया विषयक जो समिति थी इसके राजेंद्र प्रसाद जी, ऐसे ही संचालन समिति, वित्त एवं स्टाफ समिति, फिर उसके बाद प्रत्य जो है पत्र संबंधी समिति, आवास, फिर उसके बाद आपका कहेंगे कार्य संचालन, ऐसे ही करके आपका जो है राष्ट्रीय ध्वज संबंधी समिति भी थी, ऐसे करके आपका मौलिक अधिकार, फिर उसके बाद संघीय शक्ति या फिर संघीय संविधान समिति, प्रारूप समिति, ये सभी थे। लास्ट वाला एग्जाम में पूछता है जो तेरहवां है ये भैया प्रारूप समिति, और इसी के अध्यक्ष थे कौन, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी। तो यहाँ पर जो है अंबेडकर जी का जो प्रारूप समिति है यहीं पे पूछता है कि लास्ट जो है तेरहवीं समिति कौन थी या फिर इसके अध्यक्ष कौन थे, तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी। याद रखेंगे इतने प्रोसीजर के बाद हमारा जो है संविधान गुजर करके बना है। तो याद रखेंगे तेरह समितियां कुल थी और लास्ट जो है माने तेरहवीं जो है वो प्रारूप समिति है, बी आर अंबेडकर जी इसके अध्यक्ष थे, याद रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे भारत का संविधान संविधान सभा द्वारा प्रारूपित किया गया था, डेट बताया है, और जो है यहाँ पर क्या करा है सोलह मई उन्नीस सौ सॉरी सोलह मई उन्नीस सौ छियालीस को कैबिनेट मिशन प्लान के अंतर्गत इसे कार्यान्वित किया गया। संविधान सभा के सदस्यों का चयन प्रादेशिक जो है असेंबली द्वारा अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एकल स्थान हस्तांतरित मत द्वारा जो है किया गया था। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये तो पूरा बता दिया है कि इसके द्वारा जो है जो है जो अध्यक्ष चुने गए थे या फिर कहेंगे सॉरी यहाँ पर जो है सदस्य संविधान सभा के चुने गए थे, ठीक है। यहाँ पर क्वेश्चन क्या किया है, क्वेश्चन क्या ध्यान दीजिएगा, उस समय जो है संविधान सभा के सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी, बताइए कुल संख्या कितनी थी। अब ऐसा नहीं है कि एक दो लोगों ने या फिर ऐसे करके बहुत ही आसानी से हमारा संविधान बन गया है। तो संविधान जो बना है भैया उस समय जो सदस्यों की संख्या थी वो थी तीन सौ नवासी, ठीक है, याद रखिएगा बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत लोगों को नहीं पता है, तीन सौ नवासी कुल सदस्यों की संख्या थी संविधान सभा में, ठीक है, याद रखेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जिन लोगों को इसके बारे में एडिशनल जानकारी है कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे, भारत के संदर्भ में निम्न में से कौन सा धर्मनिरपेक्ष शब्द का जो है सही भाव व्यक्त करता है? इनमें से कौन सा ऑप्शन है बताया जो गया है वो धर्मनिरपेक्ष का जो है सही भाव व्यक्त करता है, बताइए। ए में बात करेंगे तो भारत में अनेक धर्म है, बी में बात कर रहा है भारतीय भारतीयों को धार्मिक स्वतंत्रता प्राप्त है, सी में है धर्मानुपालन व्यक्ति की इच्छा पर निर्भर है, डी में भारत में राज्य का कोई धर्म नहीं है, बताइए। तो देखिए अगर धर्मनिरपेक्ष की बात करें या पंथ निरपेक्ष की बात करें, इसका सीधा सा जो मतलब है कि भारत जो है वो भारत की संस्कृति की नहीं बात हो रही है, धर्म की बात हो रही है, जब पंथ की बात हो रही है तो यहाँ पर जो है भार, भारत राज्य का जो कोई भी धर्म नहीं है, ठीक है, इसका मतलब ये है धर्मनिरपेक्ष का, ठीक है। बाकी सब आप जानते हैं संस्कृति अलग अलग होती है हर देश की, ये सब है, ठीक है। तो अगर यहाँ पर बात करें तो उसके अनुसार धर्मनिरपेक्ष के अनुसार जो है सभी धर्मों को जो है राज्य द्वारा समान जो है प्रश्रय जो है अपेक्षित है, मतलब सभी प्रकार, मतलब आपके पास भेदभाव ये सब आपके पास नहीं होगा, आपके साथ नहीं होगा, ठीक है। मतलब इसके मतलब इसका कारण मेन यही है, लेकिन अगर धर्मनिरपेक्ष या पंथ निरपेक्ष का मतलब बोलेगा तो आप यही आंसर करेंगे डी। नेक्स्ट बात करेंगे, भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ आपको बताना है। भारत एक गणतंत्र है। देखिए क्वेश्चन जो बन रहा है संविधान और प्रस्तावना पढ़ लीजिएगा, प्रस्तावना का जो एक एक वर्ड है उसका क्या मतलब होता है ये भी पढ़ लेंगे, क्योंकि उससे क्वेश्चन काफी बनता है। देखिए यहाँ पर पूछा है भारत एक गणतंत्र है, इसका अर्थ बताइए, तो जिन लोगों को याद है बता सकते हैं। सभी मामलों में अंतिम अधिकार जनता के पास है। बी में है भारत में संसदीय शासन नहीं है। सी में भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। डी में भारत राज्यों का एक संघ है। तो देखिए अगर गणतंत्र की बात करेंगे तो गणतंत्र का मतलब सीधा सा यही है कि मतलब वंशानुगत जो है यहाँ पर शासन नहीं है। मतलब ये नहीं है कि ये फिक्स नहीं है, जिसे अभी हमारे प्रधानमंत्री माननीय जो मोदी जी हैं, ये नहीं है कि इनका लड़का ही बनेगा, ठीक है, फिर उनका लड़का ही बनेगा, फिर कहेंगे उसके रिश्तेदार ही बनेंगे, तो ये सब जो जैसे आप जानते हैं तो ये सब नहीं चलेगा, ठीक है, ये वंशानुगत नहीं है। हो सकता है अगर यहाँ पर जनता मतलब आपको चुनती है तो आप बन सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि आप नहीं बनेंगे, लेकिन ये नहीं है कि मतलब कि ट्रांसफर नहीं होगा, मतलब समझ रहे हैं ये, मतलब कि वही बनेंगे ये जरूरी नहीं है। तो ये आपका राइट आंसर जो आपका हो जाएगा वो आपका हो जाएगा सी। इसी प्रकार अगर प्रस्तावना पढ़ेंगे आप तो काफ़ी इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ें दे रखी हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पर बताया गया है कि गणतंत्र का आशय जो है राष्ट्र का प्रधान जो निर्वाचित या फिर प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष, जैसे मैं बात बात कर रहा था कि चुनेगा जनता तो, ठीक है, गणतंत्र मतलब गण का राज्य रहेगा। नेक्स्ट बात करेंगे यहाँ पर भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया? भारत को किस रूप में घोषित किया गया प्रस्तावना में? मैंने अभी डिस्कस किया था कि प्रस्तावना से काफी क्वेश्चन बनता है, तो बताइए जिन लोगों को याद है। देखिए ये आपने पढ़ा होगा अगर आपने ध्यान दिया तो, एक सार्वभौम समाजवादी जो है धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणतंत्र, ठीक है, ये सभी याद रखेंगे। सा, एक सार्वभौम, ठीक है, समाजवादी धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणतंत्र याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके रूप में जो है घोषित किया गया है भारत को, ठीक है, भारतीय संविधान को, ठीक है, भारत को किस रूप में आप देख लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस वर्ष में शब्द जो है समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष, एकता और अखंडता संविधान की प्रस्तावना में शामिल किए गए थे? अब जो ये वर्ड है समाजवाद, कभी-कभी सिर्फ ये आ जाएगा, ये आ जाएगा, या फिर ये मिला करके आ जाएगा, तो ये सभी आप याद रखेंगे। समाजवाद जो है धर्मनिरपेक्ष और एकता अखंडता जो है संविधान सभा के प्रस्तावना में कब शामिल हुआ है ये आपको बताना है। जिन लोगों को याद है बता सकते हैं कब शामिल हुआ है ये। ये हुआ है भैया संविधान संशोधन, सॉरी यहां पर ये हुआ है संविधान संशोधन बयालीसवां में, और ये आपका समय था 1976 के द्वारा, ठीक है, छिहत्तर, यानी ऑप्शन नंबर डी। इसमें क्या क्या जोड़ा गया? इसमें समाजवादी पंथ निरपेक्ष, ठीक है, और जो है राष्ट्र की अखंडता, जो है एकता अखंडता, ये सब जो है आपका जोड़ा गया है। केशवानंद भारती वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को संविधान का जो है मूल ढांचा या बेसिक स्ट्रक्चर माना है। तो ये जो है वाद है इंपॉर्टेंट है, upsi वाले काफी यहाँ पर ध्यान दें। जो केशवानंद भारती जी का वाद है, सर्वोच्च न्यायालय ने जो प्रस्तावना को क्या किया है, संविधान का मूल ढांचा माना है, ये याद रखेंगे, ठीक है। ये आपका राइट आंसर हो जाएगा 1976।
नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द जो है सन 1975 में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? कौन सा था जो कि सम्मिलित नहीं था? अभी मैंने बात किया भैया कि जो है कुछ जोड़ा गया है, अब जोड़ा गया है 1976 में, तो कौन सा था जो कि यहाँ पर सम्मिलित नहीं था? तो अभी हमने बात किया एकता अखंडता, ऐसा कुछ आपने सुना था ना, तो वही है ये जो है आपका। अभी मैंने बात किया बयालीसवां संविधान संशोधन 1976 में जो है यहाँ पर जोड़ा गया, ठीक है। और लागू जो है याद रखेंगे तीन एक जो है उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर से लागू है, ठीक है, तो याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन जो है भारत को धर्मनिरपेक्ष राज्य वर्णित करता है? कौन जो है भारत को जो है धर्मनिरपेक्ष राज्य जो है वर्णित करता है? अभी हमने डिस्कस किया भैया, कहां पर यह लिखा हुआ है पंथ निरपेक्ष धर्मनिरपेक्ष? पंथ निरपेक्ष लिखा हुआ है भैया भारतीय संविधान की प्रस्तावना में, संविधान की प्रस्तावना, ठीक है, बी राइट आंसर हो जाएगा। और ये याद रखेंगे जोड़ा गया है भैया कब? बयालीसवें संविधान संशोधन। बार मैं, मैं बहुत बता रहा हूं इसीलिए कि आपके एग्जाम में आने की संभावना बहुत ज्यादा है। बयालीसवें संविधान संशोधन, एकता अखंडता और ये पंथ निरपेक्ष, ये सब जोड़ा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख किस या किन नामों जो है से किया गया है? मतलब किस किस नाम से जो है संविधान में बताया गया है, कौन कौन सा नाम इसमें लिया गया है हमारे देश के लिए, राष्ट्र के लिए। तो देखेंगे दो ही नाम आपको वहां पर मिलेंगे, भारत तथा इंडिया। याद रखिएगा, ये भी कई लोगों को नहीं पता है। जो संविधान में हमारे राष्ट्र का उल्लेख जो है दो नामों यानी भारत तथा इंडिया के रूप में किया गया है। और अनुच्छेद एक के एक में उल्लेख करता है कि भारत अर्थात इंडिया, ठीक है, राज्यों का एक संघ है, ठीक है, याद रखेंगे, ए राइट आंसर आपका हो जाएगा। चलिए लास्ट क्वेश्चन है, कमेंट बॉक्स में सभी लोग आंसर देंगे। खालिस्तान ने पहली बार जो है विधायिका में द्विसदनीय व्यवस्था लागू की। किसने जो है यहां पर जो है पहली बार विधायिका में द्विसदनीय व्यवस्था लागू की? भारत सरकार अधिनियम या फिर कहेंगे संविधान सभा, निदेशक सिद्धांत जो है, निदेशक सिद्धांत या भारतीय स्वतंत्रता जो है अधिनियम, बताइए किसने? तो याद रखेंगे जो है भारत, जो भारत सरकार अधिनियम जो है ये इसने, ठीक है, ये जो है 1919 है, ये याद रखेंगे 1919 जो है केंद्र में द्विसदनीय विधान पालिका की स्थापना की गई, ठीक है। ऊपरी सदन यानी राज्य परिषद, ठीक है, काउंसिल ऑफ स्टेट, ठीक है, काउंसिल ऑफ स्टेट कहलाता था, जो पांच वर्ष के लिए होता था, ठीक है। और निचला सदन जो है इसको क्या कहते थे? केंद्रीय विधानसभा यानी सेंट्रल लेजिस लेजिस्लेटिव असेंबली, ठीक है, थोड़ा सा फंबल करके मैं कहलाता था। और जो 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 है तीन साल के लिए, ये पाँच साल के लिए और तीन साल के लिए, इस अधिनियम के तहत जो है प्रांतों में द्वैत शासन प्रणाली लागू की गई थी। प्रांतीय विषयों को दो भागों में जो है आरक्षित और जो है हस्तांतरित जो है दो विषयों में बांटा गया था। तो ये याद रखेंगे दोस्तों, हमने यहाँ पर बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट तेरह क्वेश्चन हमने आपसे जो है सॉल्व करवाया और एक एक चीज़ आपको बताया, जिससे और भी कोई क्वेश्चन बन जाता है तो आप कर लें, ठीक है। याद रखिएगा उन्नीस सौ उन्नीस ये है, ठीक है, भारतीय संविधान अधिनियम, ए राइट आंसर इसका हो जाएगा। आशा करते हैं दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को अधिक से अधिक लाइक शेयर कीजिएगा। संविधान के और भी हम पार्ट लेके आएंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का फिर से बहुत बहुत धन्यवाद।